गाड़ी के टैर पर अक्सर दिखते हैं रबर के कांटे, आज जान लिजे इनका नाम और काम मोटर सैकल और गाड़ियो के टैरों को यदि आपने कभी ध्यान से देखा होगा तो पाया होगा कि इनके उपर रबर से बने कांटे, हेर जैसे रेसे मोज़़द होते हैं कई दफ़ा हम लोग इसे manufacturing defect याने की machine बनते वक्त आई गई मामूली खराबी मान कर अंदेका कर देते हैं लेकिन चौंका देने वाली बात तो यह हैं कि यह कोई बनावट में हुई खराबी नहीं है अगर कोई बीट टायर खरीद रहें और टायरों में यह कांटे मुझूद हो तो इसका आरत हैं कि वो अच्छी quality का हैं इसी करण से अगली बार यदि आप एसा टायर खरीदते हैं तो इसका मतलब यह हैं समझें कि यह काफी फायदे मद रहेगा यह टायर यूजना के तेद बनाए गया हैं टायरों में रबर के कांटो को बनाने का एक काफी खास मकसद है फिलाल जानते हैं कि इन्हें कहते क्या हैं और इनका प्रियुक क्या हैं वहानों के टाइरों पर बने इन रबर के कांटों को वेट स्प्यूज कहा जाता है जिसका मतलब है किसी भी वस्तु का बाहर की और निकले रहना है दरसल इन्हें सड़क पर चलने वाले वहानों के टाइरों को काम करने की सम्ता को बेहतरिन करने के लिए बनाये गया है सरल बासा में समझे तो गार्डी के चलने से टायर पर एक परकार का दबाव बनता है इसी दबाव के परभाव को कम करने के लिए करा जाता है इन्हें बनाने वाली कम्पनियों जब इन टायरों का निर्मान कर रही होती है तब रबर से बने इन पेने हिस्सों को टायर में लगाये जाता है क्योंकि टायर बनने के दोरान इनके अंदर बुलबुले बनने का डर रहता है और ऐसा होने पर टायर काफी कमजोर हो सकता है यही कारण है कि इनी टायरों में लगा कर इसका खत्रा कम करते है अब अगले बार यदि आप भी टैर करीजने जाएं तो इस बात का भी से प्यान रखें रबर के कांटे अवसिय हो अबर के का भी से प्यान रखें